में तो आई जानते हैं करवा चौट में चान ना दिखे तो क्या करें में तो यहाँ पर इस बात को ध्यान में अश्वक रखें कि चंद्यू के उद्यना होने की समय कम से कम एक घंडे तक उनके दसन का इंतजार करना चाहिए यदि फिर भी चंद्यू नहीं निकलते तो इस इ में इन उपायों को अपनायाच जा सकता है में तो सास्तों के अनुसा सवत्ता उपाय यह कि भगवान सिब्जी की प्रित्मा अथात चित में इस्तित उनके सीस पर बिराजमान चंद्यू के दसन और विद्यवत पूजा करने के परश्चाद अपना करवा चौट का व्यत ख सकती हैं तो आई जानते हैं करवा चौट क्यों मनाया जाता है दूस्तों अगर हम सास्तों वर्निस कठाओं को देखें तो हम पाएंगे कि किस प्रकार पार्वती जिने घोर तब करके भगवान सिब्जी को अपने पती के रूप में प्राप्त किया था साथ ही किस प्रकार अपने दिन संकल्प और निस्ता से सवित्ती यम्राज जी से भी अपने पती के प्राण वापस ले आई थी ये कठाएं दसाती हैं कि एक इस्ति के तब निस्ता और समापण में कितनी सक्टी होती है अगर वह मन में कुछ ठान ले तो उसे पूरा जरूर करती है करवा को जानने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें दूस्तों करवा चोट को मनाने की एक अंकथा महाभात काल से भी जूड़ी हुई है जिसके अनुसार जब नीलगिरी परवत पर पांडव पो तपस्या कर रहे थे तब कई दिनों तब बापस ना लोटने पर दौपती उनके पती काफी चिंतित हो गई तब उन्होंने भगवान सिरीकिस्ट का ध्यान किया सिरीकिस्ट के दर्सन होने पर दौपती ने उनसे पांडव के कस्तों का निवान का उपाय पूछा तब सिरीकिस्ट बोले दौपती मैं तुम्हाई चिंता का कान समझ सकता हूं तुम्हारी स्वास्या को दूर करने के लिए मैं तुम्हें एक उपाय बताता हूं कातिक महारी किस्म चतूर्थी आने वाली है उस दिन तुम सच्चे मन से करवा चौंट का व्यत रखना इसे तुम्हारी साही चिंटायन दूर हो जाएगी स्रीकिस्ट की अग्याप पार देवताओं के बीच भेंगा यूद चला था इस यूद में हालत ऐसे बन गाए कि देवता अस्रों के सामने कमजोग पने लगे और हालने की कलार पर पहुंच गए इसके पच्चार भाईवी देवतागार ब्रह्मा जी की सड़ में पहुंचे और बोले हे ब्रहमदेव हम कि प्रहकार इस यूद को जी सकते हैं कि प्रहकार इसकोई उपाय बताईए ब्रहमदेव बोले इस संगड को दूर करने के लिए सभी देवताओं की पत्नियों को वैत रखना चाहिए और सचे मन से अपने-पत्नियों की बिजय की कामना करनी चाहिए मितो ब्रहमा जी इस दिन के समय आकास में चंद दिवतार उसके साची बने माना जाता है कि तवी से करवा चौट को रखने की परिशान नहों, वेट के तूट जाने के बाद सबसे पहरे आप इस्नान करें और उसके बाद समपूर सिंगार करके पवित्मन से करवा माता को और मा गौरी से भूल के लिए छ्षामा प्यातना करते हुए पश्रताब करें, अब आप बैट के तूट जाने के दोर से बचने क के लिए किसी सुहागली को अपने समर्थ के अनुसार सिंगार की वस्त में वस्त एवं फल आदी दान करें, वेट तूट जाने के बाद भी व्यत को विधिवत करते रहें और साम के समय भगवान सिव, स्वामी कार्थिके, गर्वपती, चंद देव, विधिविधान से पू आपके सभी दोसों को दूर करके आपको अखन स्वागवती का बदान प्रणान करेंगी, वेटो पीयत के दुआन रखना है करवा चौट का व्यत, तो पूजा के लिए इन निमों का पलन करें, वेटो ये व्यत साल में एक बार आता है, और स्वाहगली महिलाओं को इस व्य पूजा पाथ के दोरान पीयत सुरू हो जाए, तो ऐसी महिलाओं को अपना व्यत पूजा करना चाहिए, इस दोरान मांसिक रूप से करवा माता की आस्ता करनी चाहिए, व्यती महिलाओं इस दिन पूजा पाथ के दोरान दूर बैठ कर किसी अन व्यती से पूजा करवा सकत खेसेट लाइन कोई भी सामान आपको छूना नहीं है पिएट के दोन आप अपने मन में मंतरों का जाब करते रहें में तो आप सोचे होंगे कि प्याट के दोवान पुल्या पाच के लिए प्लाचिक मानताओं के अनुशा कहा जाता है कि मासिर धर्म के समय महिलाओं के शरेए मhouse संचार अधिक होता है इस उलब हैं भगवानари सहें ने कर सकते हैं इसलिए प्याट के दौन महिलाओं को मनाई होती है स्टर्प तेरु़ झाल झाल